अगर आप टूरिज्म के लिए किसी नई जगह जाएं तो आपको एक लोकल ट्रैवल गाइड की ज़रूरत पड़ सकती है। वो आपकी मदद करेगा उस जगह की ऐतिहासिक इमारतों और बाकी जगहों को बेहतर तरीके से समझने में। अब आपसे एक सवाल पूछते हैं। मान लीजिए आपको वहां तीन गाइड मिले, तीनों इस पेशे में आने से पहले अलग-अलग काम करते थे। एक किसी धार्मिक संस्था से जुड़ा धर्मगुरु था, दूसरा एक राजनीतिक दल का प्रवक्ता था और तीसरा इतिहास का अध्यापक। आपसे सवाल ये कि आप किसे अपना गाइड चुनेंगे? ये सवाल हमने क्यों पूछा है, इसके लिए पूरा मामला समझते हैं, जवाब आपको खुद ब खुद मिल जाएगा। अंग्रेजी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स की एक खबर के मुताबिक 4 फरवरी 2019 को एक Facebook रिसर्चर ने इस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक नया अकाउंट बनाया। किस लिए? ये देखने के लिए कि केरल में रहने वाले एक व्यक्ति के बतौर उसका Facebook एक्सपीरियंस कैसा रहेगा। माने साफ है कि इस रिसर्च अकाउंट में एड्रेस केरल का डाला गया था। अब अगले तीन हफ्तों तक रिसर्चर ने एक सिंपल रूल के साथ ये Facebook अकाउंट यूज किया। रूल ये था कि Facebook पर ग्रुप्स ज्वाइन करने, वीडियो देखने और Facebook पर नए पेजों को एक्सप्लोर करने के लिए कोई स्पेशल एफर्ट ना डाला जाए। माने रिसर्चर ने Facebook पर खुद से कुछ भी सर्च नहीं किया, बल्कि ये सब करने के लिए Facebook के एल्गोरिथम से जो भी रिकमेंडेशन आए उन्हीं को फॉलो किया। इसका परिणाम कान खड़े कर देने वाला था। कैसे, बताते हैं। रिसर्चर के उस डमी Facebook अकाउंट पर भड़काऊ भाषण, गलत जानकारी और वायलेंट यानी हिंसात्मक सामग्री की बाढ़ आ गई थी। तो क्या इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप अपनी Facebook एक्टिविटी को लेकर हमेशा सावधान रहते हैं? क्या इस प्लेटफॉर्म पर आपत्तिजनक जानकारी या कंटेंट हर हालत में परोसा ही जाएगा? फरवरी 2019 के आखिर में Facebook की एक इंटरनल रिपोर्ट पब्लिश हुई। इसमें इसी रिसर्चर के डमी टेस्ट यूजर के रिजल्ट को बाकायदा लिखा भी गया था। शोधकर्ता ने रिपोर्ट में एक लाइन लिखी, इस टेस्ट यूजर के न्यूज फीड में मैंने पिछले तीन हफ्तों में मरे हुए लोगों की जितनी तस्वीर देखी है उतनी मैंने अपने पूरे जीवन में नहीं देखी। ये इस तरह की अकेली रिपोर्ट नहीं थी। India में Facebook का जो इम्पैक्ट है उससे जूझ रहे Facebook एम्प्लॉयज ने दर्जनों स्टडीज और मेमो लिखे हैं, उनमें से ये एक है। Facebook के कर्मचारियों की ये स्टडीज एक तरह से इन आरोपों की पुख्ता तस्दीक करती हैं कि कंपनी Hatespeech और वायलेंट कंटेंट को ज़्यादा तरजीह देती है। ये भी कि Facebook इस बात को नहीं समझना चाहता कि किसी देश की स्थानीय संस्कृति और राजनीति पर उसका क्या पॉसिबल इफेक्ट हो सकता है, और जब विवाद होते हैं तो Facebook उन पर कार्रवाई करने में भी फेल रहती है। अब आपको बताएंगे कि भारत में Facebook कंटेंट पर कंट्रोल करने में क्यों फेल है।
हिंदुस्तान में लगभग 34 करोड़ लोग हैं जो Facebook या इसके किसी और प्लेटफॉर्म जैसे कि व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम या फेसबुक मैसेंजर को यूज करते हैं। इतने बड़े यूजर बेस के साथ हिंदुस्तान फेसबुक के लिए सबसे बड़ा बाजार है। ये एक बड़ा कारण है यहाँ फेसबुक से जुड़ी दिक्कतें बाकी दुनिया के कंपैरिजन में ज्यादा हैं, माने यहाँ स्थितियां बदतर हैं। वजह एक तो रिसोर्सेज की कमी और दूसरा ये कि भारत में 22 भाषाएं मान्यता प्राप्त हैं। जाहिर है इन सभी भाषाओं के यूजर भी हैं, वो भी बड़ी संख्या में। फेसबुक के पास इन सभी भाषाओं में पोस्ट होने वाले आपत्तिजनक कंटेंट से निपटने के रिसोर्सेज नहीं हैं, इसलिए इन पर कंट्रोल नहीं हो पाता। हालांकि फेसबुक प्रवक्ता एंडी स्टोन कहते हैं कि कंपनी ने हिंदी और बंगाली सहित तमाम भाषाओं में Hatespeech खोजने और उस पर चेक लगाने के लिए टेक्नोलॉजी पर बहुत इन्वेस्ट किया है। वह ये भी बोले कि फेसबुक ने इस साल दुनिया भर में Hatespeech कंटेंट पर आने वाले व्यूज आधे कर दिए हैं। खैर, आगे बढ़ते हैं। द न्यूयॉर्क टाइम्स के अलावा कई न्यूज ऑर्गेनाइजेशंस को सम्मिलित तौर पर फेसबुक के कुछ इंटरनल डॉक्यूमेंट्स मिले। किससे मिले? फेसबुक की whistleblower फ्रांसिस हॉगन से, जो फेसबुक में प्रोडक्ट मैनेजर थी। पिछले दिनों इन्होंने फेसबुक पर आरोप लगाए थे कि फेसबुक के लिए उसका बिजनेस ज़्यादा ज़रूरी है, भले ही अपना बिजनेस बढ़ाने के लिए फेसबुक को ऐसे कंटेंट को प्रमोट करना पड़े जो किसी देश की शांति के लिए ठीक नहीं हो, यूजर्स के लिए इनअप्रोप्रिएट हो। खैर, उन डॉक्यूमेंट्स पर वापस आते हैं जो न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशंस के कंसोर्टियम को फ्रांसिस से मिले। ये दस्तावेज द फेसबुक पेपर्स नाम के एक लार्ज मटेरियल का हिस्सा थे। अक्टूबर की शुरुआत में इन्हें मिस फ्रांसिस ने सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन को दी गई अपनी शिकायत में भी शामिल किया। गौर करने वाली बात यह है कि इन डॉक्यूमेंट्स में कई जगह India के रेफरेंसेस भी शामिल थे। जानते हैं इन दस्तावेजों में क्या था? इन दस्तावेजों में जो रिपोर्ट शामिल है वो ये बताती हैं कि कैसे देश की सत्ताधारी पार्टी और विपक्षी हस्तियों से जुड़े फेक अकाउंट्स नेशनल इलेक्शंस पर तगड़ा असर डाल रहे थे। इन रिपोर्ट्स में डिटेल से ये भी बताया गया कि कैसे फेसबुक सीईओ mark zuckerberg का एक प्लान हिंदुस्तान में फेक इंफॉर्मेशन फैलने की वजह बन रहा था, खासतौर पर कोरोना महामारी के दौरान। जबकि ये प्लान था किस लिए? मीनिंगफुल सोशल इंटरैक्शन यानी अर्थपूर्ण सामाजिक चर्चा या फिर दोस्तों और परिवार के बीच कंटेंट के लेन देन पर फोकस करने के लिए। इन्हीं डॉक्यूमेंट्स में यह भी कहा गया कि फेसबुक के पास India में पर्याप्त रिसोर्सेज नहीं हैं, जिनकी वजह से उन दिक्कतों को भी दूर करने में सक्षम नहीं है जो इसने खुद हिंदुस्तान में पैदा की हैं। इन दिक्कतों में से एक है एंटी मुस्लिम पोस्ट। अब आपको बताएंगे कि फेसबुक कितना पैसा खर्च करता है Hatespeech रोकने के लिए। फेसबुक की रिसोर्सेज की कमी का मतलब भी समझ लीजिए। इन डॉक्यूमेंट्स में से एक जो फेसबुक के रिसोर्स एलोकेशन यानी आवंटन की डिटेल देता है। उसके मुताबिक गलत सूचनाओं यानी मिस इन्फॉर्मेशन या फेक इन्फॉर्मेशन को कैटेगराइज करने के लिए Facebook का एक ग्लोबल बजट होता है। दिलचस्प बात यह कि Facebook ने इस बजट का सतासी प्रतिशत हिस्सा अकेले यूएसए के लिए रिजर्व किया, जबकि बाकी दुनिया के लिए केवल तेरह प्रतिशत। अब करेले पे नीम चढ़ा जैसा फैक्ट ये है कि नॉर्थ अमेरिकन यूजर Facebook के ग्लोबल सोशल नेटवर्क का केवल 10 परसेंट है। हालांकि इन आंकड़ों पर Facebook के स्पोक्स पर्सन एंडी स्टोन कहते हैं कि ये अधूरे हैं। इनमें Facebook के third party fact checking partners को शामिल नहीं किया गया है, जिनमें से ज्यादातर अमेरिका के बाहर के हैं। लेकिन ये बात गले नहीं उतरती क्योंकि मामला फंड्स के खर्चे का है और रिपोर्ट से ये बात साफ है कि बजट अमेरिका पर भर भर के खर्च किया गया है। Facebook का सिर्फ अमेरिका पर ध्यान देना भारत और बाकी दूसरे देशों के लिए कितना बुरा है, ऐसे समझिए। हिंदुस्तान के बाहर की कुछ मिसालें लेते हैं। म्यांमार में पिछले साल नवंबर में इलेक्शन थे। Facebook के डॉक्यूमेंट्स से साफ होता है कि Facebook ने म्यांमार में मिस इन्फॉर्मेशन को कंट्रोल करने के लिए कुछ कदम उठाए थे। इन मिस इन्फॉर्मेशन में वो चीज़ें भी शामिल थीं जो म्यांमार सेना द्वारा पोस्ट की जा रही थी। रिसर्च दिखाती है कि Facebook ने गलत इन्फॉर्मेशन वाली भड़काऊ पोस्ट पर आने वाले व्यूज़ को 25 प्रतिशत तक कम कर दिया और फोटो पोस्ट जिनमें फेक इन्फॉर्मेशन थी उनके व्यूज़ को लगभग अड़तालीस दशमलव पाँच फीसदी तक कम किया। Facebook ने यहां तक ठीक काम किया, लेकिन इलेक्शन के बाद Facebook ने फेक और भड़काऊ कंटेंट को रोकने के लिए जो कदम उठाए थे वापस ले लिए। सीधे तौर पर इसी का नतीजा तो नहीं कह सकते, लेकिन हुआ ये कि चुनाव के बाद तीन महीने के अंदर ही म्यांमार की सेना ने तख्ता पलट कर दिया। हालांकि इस पर Facebook ने कहा कि तख्ता पलट के बाद उसने म्यांमार के लिए कुछ स्पेशल पॉलिसीज बनाई हैं और म्यांमार की सेना को Facebook और इंस्टाग्राम से बैन कर दिया है। लेकिन इससे फायदा क्या, चिड़िया तो खेत चुग गई। अब चलते हैं श्रीलंका की तरफ। यहाँ लोग उन Facebook ग्रुप्स में हजारों यूजर्स को ज्वाइन करवा रहे थे जिनमें नफरत और हिंसा बढ़ाने वाला कंटेंट भर भर के अवेलेबल था। यहाँ भी फेलियर किसका था? जी हाँ, Facebook का। इसी तरह इथियोपिया में भी एक nationalist youth military group Facebook पर भड़काऊ कंटेंट पोस्ट कर रहा था। इतना ही नहीं, हिंसा फैलाने के लिए इस ग्रुप की तरफ से Facebook मैसेंजर कॉल्स भी खूब की जा रही थी। अब आते हैं हिंदुस्तान पर वापस। एंडी स्टोन के एक बयान को लेते हैं। Facebook के स्पोक्स पर्सन एंडी स्टोन चीजें सुधारने की बात करते हुए कहते हैं, अल्पसंख्यकों और हाशिए वाले बाकी समुदायों, खासतौर पर मुसलमानों के खिलाफ India में और पूरी दुनिया में Hatespeech का इस्तेमाल बढ़ रहा है, इसलिए हम चीज़ों में सुधार कर रहे हैं। चूंकि Hatespeech ऑनलाइन विकसित होती है, इसलिए हम अपनी नीतियों को अपडेट करने के लिए प्रतिबद्ध हैं।
केटी हर्बर्ट 10 साल तक Facebook में बतौर डायरेक्टर ऑफ पब्लिक पॉलिसी काम कर चुकी हैं। इसके अलावा केटी भारत में आम चुनाव के वक्त भी सोशल सिक्योरिटी को डायरेक्टली देखा करती थी। केटी कहती हैं, India में Facebook के सामने रिसोर्सेज का सवाल ज़रूर है, लेकिन इन दिक्कतों का जवाब सिर्फ पैसा फेंक देना नहीं है। Facebook को कुछ ऐसा सोचना चाहिए जो India सहित पूरी दुनिया में लागू किया जा सके। द न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक Facebook के एम्प्लॉयज ने सालों India में कई तरह के टेस्ट और ऑन ग्राउंड स्टडीज की। 2019 के आम चुनावों से पहले ये काम बहुत बढ़ गया। 2019 में ही जनवरी के आखिर में Facebook के कुछ कर्मचारी भारत आए। यहाँ वो अपने भारतीय सहकर्मियों से भी मिले और कई इंडियन Facebook यूजर्स से भी उन्होंने बात की। इस ट्रिप के बाद लिखे गए एक मेमो के मुताबिक यहाँ के यूजर्स ने जो कुछ रिक्वेस्ट की उनमें सबसे प्रमुख थी Facebook ऐसी फेक इन्फॉर्मेशन पर कार्रवाई करे जिससे वास्तविक दुनिया में नुकसान होते हैं, खासतौर पर राजनीतिक और धार्मिक समुदाय के बीच तनाव। कांग्रेस की तरफ से Facebook और मोदी की जुगलबंदी पर लगातार ये आरोप लगाए गए कि भाजपा और आरएसएस Facebook को कंट्रोल कर रहे हैं और Hatespeech बढ़ रही है। अब वापस आते हैं उस रिसर्च पर जो एक डमी अकाउंट बना के रिसर्चर ने की थी। रिसर्चर के मुताबिक फेक इन्फॉर्मेशन पर स्टडी करने के लिए उन्होंने जब फेक अकाउंट खोला था, उसके 10 दिन के बाद कश्मीर के डिस्प्यूटेड बॉर्डर रीजन में एक आत्मघाती बम विस्फोट हुआ, जिसके बाद हिंसा का दौर शुरू हो गया। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोगों के बीच Hatespeech, मिसइंफॉर्मेशन और साजिशों की बाढ़ आ गई। हमले के बाद Facebook उस फेक अकाउंट को जिस Facebook ग्रुप के रिकमेंडेशन भेज रहा था, उस ग्रुप में पाकिस्तान विरोधी कंटेंट आने लगा। भारतीय लोग भी अब ज्यादा तादाद में इस ग्रुप में शामिल हो रहे थे। अब चलते हैं ट्विटर की तरफ। सोशल मीडिया कंटेंट कैसे राजनीतिक स्तर पर चीजें बदलता है, इसके लिए हमने ट्विटर ब्लॉग में लूका बेली और रमन चौधरी का एक ब्लॉग पढ़ा। ये दोनों ट्विटर के सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग और स्टाफ मशीन लर्निंग डिपार्टमेंट से जुड़े हुए हैं। इन्होंने 7 देशों Canada, France, Germany, Japan, Spain, England और अमेरिका के ट्वीट्स पर एक स्टडी की। स्टडी ऐसे कई सवालों के इर्द गिर्द थी जिससे ये पता चले कि ट्विटर एल्गोरिदम किस तरह के कंटेंट को एम्पलीफाई करता है, माने ट्रेंडिंग में लाता है। पहला सवाल था, ट्विटर पर पॉलिटिकल कंटेंट की ट्रेंडिंग ज्यादा कैसे होती है? दूसरा सवाल था कि क्या ये एल्गोरिदम किसी खास टाइप की पॉलिटिकल पार्टीज के कंटेंट को ज्यादा प्रेफरेंस देती हैं? और तीसरा सवाल ये था कि क्या न्यूज़ कंटेंट को बाकी चीजों से ज्यादा ट्रेंडिंग मिलती है? इस स्टडी के परिणाम चौंकाने वाले थे। राइट विंग यानी दक्षिण पंथ की तरफ झुकाव रखने वाले न्यूज़ कंटेंट को ट्विटर के एल्गोरिदम ने ज्यादा वेटेज दिया था, माने ट्रेंडिंग ज्यादा मिली थी। जर्मनी को छोड़कर 7 में से बाकी सभी 6 देशों में राइट विंग पॉलिटिकल ट्वीट ज्यादा एम्पलीफाई हुए थे बजाय लेफ्ट विंग वाले ट्वीट्स के।
माने साफ है कि अगर कोई यूजर अपनी तरफ से अपनी खास रुचि का कंटेंट ना भी खोजे तो भी सोशल मीडिया उसके सामने ऐसा कंटेंट ला देता है जिसमें किसी एक पक्ष की तरफ राजनीतिक झुकाव हो, दूसरे दलों और धार्मिक समुदाय के प्रति घृणा हो, हिंसा का प्रचार करने वाली तस्वीरें हों और गलत जानकारियां हों। आपसे शुरू में हमने जो सवाल किया था कि आप अपनी ट्रिप के लिए कैसा गाइड चुनेंगे, हमारे हिसाब से किसी ऐतिहासिक शहर को एक्सप्लोर करने में मदद के लिए आप बतौर गाइड उस हिस्ट्री टीचर का चुनाव करेंगे। क्यों? ताकि आपको अनबायस्ड और नॉन वायलेंट सोच वाला गाइड मिले। ये टीचर भी हो सकता है और निष्पक्ष ना हो, लेकिन फिर भी ये आपको शहर की इमारतों के बारे में कम से कम तथ्यात्मक और सटीक जानकारी दे ही देगा। आप एक धर्मगुरु को बतौर गाइड नहीं लेंगे, उसकी प्रवृत्ति धार्मिक झुकाव वाली हो सकती है। वो आपको शहर की उन इमारतों के बारे में बताएगा जिनके फर्श पर सदियों पहले का खून बिखरा हुआ है। न सिर्फ बताएगा बल्कि आपको उस खूनी धार्मिक संघर्ष का एक्सप्लेनर देते देते एक ऐसे दौराहे पर खड़ा कर देगा जहां लड़ने वाले दो पक्षों में से आपको किसी एक की तरफ झुकना पड़ेगा, जीतने वाले की तरफ या फिर हारने वाले की तरफ। हारने वाले की तरफ खड़े हुए तो आपके अंदर रोष, गुस्सा या घृणा के भाव उपजेंगे। जीतने वाले की तरफ खड़े हुए तो खुशी या पश्चाताप आपके मन में घर कर जाएगा और वो गाइड जो किसी राजनीतिक दल का प्रवक्ता रहा था वो भी आपको अपना वर्जन ज्यादा देगा, न्यूट्रल और सच्ची जानकारी कम। आप जानकारियों को लेकर होशियार हैं तो शायद आप पर ये दोनों गाइड फर्क भी नहीं डाल पाए। लेकिन हिंदुस्तान के करोड़ों फेसबुक यूजर्स में बच्चे भी शामिल हैं, बड़े भी, शिक्षित भी, अशिक्षित भी। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से निकले फेक नॉलेज ने देश में कितने कांड कराए हैं ये किसी से छिपा हुआ नहीं है। फ्रांसिस ने जो आरोप फेसबुक की पॉलिसीज को लेकर लगाए हैं, इस पूरी एनालिसिस के बाद ठीक मालूम होता है। कह सकते हैं कि फेसबुक को अपनी नीतियों में धंधे से ऊपर शांति की सोच को रखना चाहिए। बिजनेस वॉल्यूम के बारे में सोचते वक्त ये भी सोचना चाहिए कि वो यूज़र्स को परोस क्या रहे हैं। यूज़र्स के एंगेजमेंट टाइम के अलावा ये भी सोचना चाहिए कि फेसबुक का इस्तेमाल करने से कोई यूज़र अपनी रियल लाइफ में बन क्या रहा है, उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है। आपके लिए तमाम जानकारी लाए हैं हमारे साथी शिवेंद्र। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।